आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi everyone, इस क्वेश्चन में हमें सिंपली कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के नेम दे रखे हैं कॉलम फर्स्ट में और उनका स्ट्रक्चर दे रखा है, ठीक है। जो हम नॉर्मल नोमेनक्लेचर की बात करते हैं उन्हें हम क्या करना है, मैच करना है। देखो फर्स्ट क्या दे रखा है, पोटेशियम टेट्राहाइड्रोक्सी जिंकेट, ठीक है। हमें क्या दे रखा है, पोटेशियम और जिंकेट का कॉम्प्लेक्स, यानी कि देखो जो हमें फोर्थ ऑप्शन दे रखा है पोटेशियम टेट्राहाइड्रोक्सी, ये हो गया टेट्राहाइड्रोक्सी, चार बार हमारे पास हाइड्रोक्सी ग्रुप है और जिंकेट, ठीक है। जब भी हमारे पास कॉम्प्लेक्स अनायन में होता है तो हम उसमें क्या यूज़ करते हैं, उसके आगे ए टी ई, जो भी हमारा मेटल होगा उसके आगे ए टी ई यूज़ करना होता है हमें, ठीक है। तो इसका नेम क्या हो जाएगा, पोटेशियम टेट्राहाइड्रोक्सी जिंकेट। तो ए का हमारे पास फोर्थ हो गया। सेकंड देखो क्या दे रखा है, पोटेशियम ट्राई ऑक्सलेटो एलुमिनेट, इसमें भी एल्यूमिनियम के साथ एट लिखा है, यानी कि ये कहाँ पे आएगा हमारे पास, अनायन वाला कॉम्प्लेक्स होगा और इसके साथ कुछ कटायन लगा होगा। तो पोटेशियम हमारे पास कटायन हो गया, एल्यूमिनेट हो गया, और जो हमारा ट्राई ऑक्सलेटो सी टू ओ फोर वाला जो ग्रुप होता है इसको हम क्या बोलते हैं, सी टू ओ फोर, इस पे चार्ज होता है टू माइनस, इसको हम बोलते हैं ऑक्सलेटो लिगेंड। ये वाला हमारे पास बी का क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला हो जाएगा पोटेशियम ट्राई ऑक्सलेटो एल्यूमिनेट। नेक्स्ट क्या दे रखा है देखो, डाई क्लोरिडो, क्लोरीन कितनी बार है, डाई, उसके बाद bis ethane one two diamine, जो हमारा इथेन वन टू डायमीन होता है उसको हम क्या लिखते हैं, ईन लिखते हैं, बायडेंटेड लिगेंड होता है, इसलिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, bis, bis ethane one two diamine, यानी ईन कितनी बार है, दो, यानी फोर वैलेंसी तो ये पूरी करेगा, कोऑर्डिनेशन फोर जो है ये पूरी कर लेगा, और दो हमारे पास क्लोरीन दे रखे हैं। देखो ऑप्शन थ्री, डाई क्लोरिडो क्लोरीन दो बार है, उसके बाद bis ethane one two diamine ene two बार और कोबाल्ट थर्ड है, तो हमने यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज लगा दिया क्योंकि इसका हो जाएगा माइनस टू, इन पे हमारे पास जीरो होता है तो कोबाल्ट क्या हो जाएगा सेकेंड चार्ज, हमारे पास कोबाल्ट का क्या चार्ज हो जाएगा थर्ड, थ्री माइनस टू क्या हो जाएगा ओवरऑल प्लस आ जाएगा। इस तरह से हमें चार्जेस कंपेयर करने होते हैं। लास्टली हमको दे रखा है tetra carbonyl nickel zero, simply N I C O four को हम क्या बोलते हैं, टेट्रा कार्बोनिल निकल। इसमें निकल पे जो चार्ज होता है वो जीरो होता है क्योंकि कार्बोनिल का चार्ज हमारे पास जीरो होता है। अब ऑप्शंस मैच कर लेते हैं, ए का हमें फोर, ठीक है, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड एंड डी का सेकंड। तो ऑप्शन फोर क्या हो जाएगा इसका correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।